नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का पीसीएस margdarshan में। मैं अनुराग चौधरी। आज हम चर्चा करेंगे महात्मा गांधी के विचारों की प्रासंगिकता वर्तमान विश्व में क्या है, अर्थात गांधीवाद कहाँ तक प्रासंगिक है। महात्मा गांधी, जिन्हें हम राष्ट्रपिता के नाम से जानते हैं, वो एक युग पुरुष थे। उन्होंने भारत की स्वाधीनता के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रयास किया। उन्होंने जहां एक ओर भारतवासियों में स्वाधीनता की भावना जागृत की, वहीं उनके सामाजिक जीवन को भी प्रवाहित किया तथा साहित्यकारों के प्रेरणा स्रोत भी बने। गांधी कोई दार्शनिक नहीं थे, वो एक सच्चे विचारक एवं संत थे। उनका सारा जीवन कर्ममय था। व्यक्तिगत साधना में उनका विश्वास था। उनके जीवन का लक्ष्य केवल अंग्रेजी सत्ता से छुटकारा दिलाना नहीं था, बल्कि भारत और सारे विश्व का सत्य और अहिंसा के आदर्शों पर निर्माण करना था। गांधी जी ने पहली बार सत्य, अहिंसा और शत्रु के प्रति प्रेम के आध्यात्मिक और नैतिक सिद्धांतों का राजनीति के क्षेत्र में इतने विशाल पैमाने पर प्रयोग किया और सफलता प्राप्त की। गांधी जी ने जहां एक ओर भारत को अंग्रेजों को गुलामी से मुक्ति दिलाई, वहीं दूसरी ओर संसार को अहिंसा का ऐसा मार्ग दिखाया जिस पर यकीन करना कठिन तो नहीं, पर अविश्वसनीय जरूर था। दुनिया के करोड़ों दिलों पर राज करने वाले बापू के मोहनदास करमचंद्र से राष्ट्रपिता बनने की उनकी यात्रा बेहद दिलचस्प ही नहीं वरन अचंभित कर देने वाली भी है। उनका ईश्वर और प्रार्थना पर अटूट विश्वास था। उनकी व्यक्तिगत मान्यता थी कि प्रार्थना के द्वारा हम अपने जीवन में आने वाली सभी कठिनाइयों का दृढ़तापूर्वक सामना कर सकते हैं, क्योंकि सच्ची प्रार्थना कभी व्यर्थ नहीं जाती। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी की उपासना पद्धति भिन्न होने के बाद भी वह है तो उसी परम सर्वशक्तिमान में श्रद्धा ही। मूर्ति पूजा में भी उनका यकीन था, लेकिन वह अंधविश्वास और पाखंड के खिलाफ थे। ईश्वर को गांधी जी सच्चित आनंद की संज्ञा देते थे और उनका मानना था कि सत्य ही ईश्वर है, क्योंकि उसमें स्वयं सत्य का निवास है। गांधी जी ने जीवन पर्यंत सत्य को सर्वोपरि माना। गांधी जी ने अपनी आत्मकथा माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ्स में बताया है कि जब मैं निराश होता हूँ तब मैं याद करता हूँ कि इतिहास सत्य का मार्ग होता है, किंतु प्रेम इसे सदैव जीत लेता है। यहाँ अत्याचारी और हत्यारे भी हुए हैं। वह कुछ समय के लिए अपराजेय लगते थे, किंतु अंत में उनका पतन भी होता है। इसका विचार करें, मरने के लिए मेरे पास बहुत से कारण हैं, किंतु मेरे पास किसी को मारने का कोई भी कारण नहीं है। निष्कर्षतः यह कहा जा सकता है कि महात्मा गांधी ने राजनीति, समाज, अर्थ एवं क्षेत्र, धर्म के क्षेत्र में आदर्श स्थापित किए। वह उसी के अनुरूप लक्ष्य प्राप्ति के लिए स्वयं को समर्पित ही नहीं, बल्कि देश की जनता को भी प्रेरित किया व आशानुरूप परिणाम भी प्राप्त किए। उनकी जीवन दृष्टि भारत ही नहीं, संपूर्ण विश्व के कल्याण का मार्ग प्रशस्त करती है। आज गांधी हमारे बीच नहीं है, किंतु एक प्रेरणा और प्रकाश के रूप में लगभग उन सभी मुद्दों पर उनका margdarshan निरंतर हमारे साथ है, जिनका सामना किसी व्यक्ति, समाज या राष्ट्र को करना पड़ता है।
इक्कीसवीं सदी में गांधी की सार्थकता प्रत्येक क्षेत्र में है। इस अहिंसावादी पुरुष के सिद्धांतों के महत्व को समझकर ही संयुक्त राष्ट्र ने 2 अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि विश्व जिस विनाश के ज्वालामुखी पर खड़ा है, उससे केवल गांधी जी ही बचा सकते हैं और उनकी सत्य और अहिंसा की नीतियाँ। उनकी क्षमता से प्रभावित होकर लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा था, जो काम पचास हज़ार हथियारबंद सेना नहीं कर सकी, वह गांधी जी ने अकेले ही कर दिया। वे अकेले ही पूरी एक सेना हैं, one man one man army. आज गांधी न सरल हैं और न जटिल हैं। आस्थाओं का यह युग पुरुष अपने ही देश में तलाशा जा रहा है। आतंक के साये में जी रहे सभी लोग न सत्य, न प्रेम, न अहिंसा से सरोकार रखते हैं। यही हमारी कमजोरी है और यही हमारी व्यवस्था भी है। श्रीमन नारायण के शब्दों में आज के मानव के सभी दुखों को दूर करने की एकमात्र रामबाण औषधि गांधीवाद है। गांधी जी की प्रासंगिकता को लेकर आइंस्टाइन ने भी कहा है कि हजार वर्ष बाद आने वाली पीढ़ियाँ शायद ही कभी विश्वास कर पाएँ कि गांधी जैसा हाड़ मांस का पुतला इस धरती पर कभी उत्पन्न हुआ था। धन्यवाद। नमस्कार।